कालका शहर के साथ लगते टगरा हकीमपुर गांव के समीप एक पिकअप जीप में आग लग गई। आग लगने के कारणों का फिलहाल पता नहीं लग पाया। अपर मोहल्ला निवासी हिमांशु अरोड़ा द्वारा कालका पुलिस में इस संबंध में लिखित शिकायत दर्ज करवाई गई और पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अपर मोहल्ला निवासी हिमांशु अरोड़ा ने बताया कि वह हर रोज की तरह टगरा हकीमपुर गांव में अपनी पिकअप जीप खड़ी करता था। बीती देर रात को उसके पास उसके दोस्त अतुल का फोन आया था और उसे आग लगने की बात कही थी। आग से उसकी जीप का भारी नुकसान हो गया है। गनीमत रही कि आग पिकअप में लगी, लेकिन धमाका नहीं हुआ। लोगों ने आग पर काबू पा लिया था।